देखो, ये बिल्कुल तानाशाही है, तानाशाही रवैया जो चल रहा है ना, ये बिल्कुल सही नहीं है। शक के दायरे में आ रहा है electioncommission, क्योंकि वो उससे ज्यादा, भाजपा से ज्यादा वो क्यों बोल रहे हैं? चुनाव आयोग को क्लियर करना इस जनता की नजरों में कि तू फ्री और फेयर चुनाव करा रहा है।
तो आप लोग शांति।
तो उसका यूज कर रहे हो ना, जो धर्म का यूज मिक्स कर रहे हो ना RAJNITI में, ये बहुत गलत है। आपके बच्चों के खाल उतार के भी ले लेंगे ये, ये लाला है गुजराती, समझ रहे हो? ये जो चाय को भी में अगर मक्खी डल जाती है तो उसको भी चूस लेते हैं, चाय को भी चूस चूस के फेंकते हैं मक्खी को भी। इससे तो अंग्रेज भी बढ़िया थे, वो तो केवल सत्ताईस लेते थे, ये तो सड़सठ ले रहे हैं। तो देश को अगर तरक्की पे ले जाना चाहते हैं तो ये इनको विदा करना पड़ेगा MODI जी को हर हाल में।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। EVM का मुद्दा लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। अब जनता के साथ साथ supremecourt के वकील खुद सड़कों पे उतर के लाइव हैकिंग दिखा रहे हैं कि किस तरीके से जो ईवीएम को हैक करा जाता है। और अब इसी तरीके से कल जो एक प्रदर्शन करा जा रहा था electioncommission को घेरने, एक बार फिर से जाए, फिर से जा रहे थे महमूद प्राचा और भानु प्रताप सिंह, लेकिन उनको डिटेन करके ले गए। मतलब अब अगर कोई ईवीएम के खिलाफ आवाज़ उठाएगा तो उनको डिटेन करके ले जाया जा रहा है। इस पे हमारे साथ एक शख्स मौजूद है। सर, क्या कहेंगे इस चीज़ को लेकर कि ईवीएम पे जो लोग आवाज़ उठा रहे हैं, मतलब शांतिपूर्वक प्रदर्शन चल रहा है, उसमें भी डिटेन करके लेके जा रहे हैं?
देखो इनका क्या है, इनका तो हर चीज में ऐसा एक मुद्दा बना लिया है इन्होंने, क्यों किसी ना किसी बात को लेके। अब देखो JANTAR MANTAR पे जब CONGRESS का टाइम था तो कोई भी कभी भी आओ, कितने भी दिन रुको, उनको कोई दिक्कत नहीं थी, कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं। अब बड़ी मुश्किल से कोई भी आता है अपनी समस्या को लेके, कहीं से भी पूरे भारत से आता है तो मुश्किल से, पता है आपको दो घंटे का टाइम देती है पुलिस, चार बजे तो वहां से उठा के फेंक देती है। देखो ये बिल्कुल तानाशाही है, तानाशाही रवैया जो चल रहा है ना, ये बिल्कुल सही नहीं है। अब उन्होंने कल भी PROTEST किया है और वहां किया था कितना अपना supremecourt के सामने, और फिर उसके बाद में भी उनको वहां से नहीं, फिर हटा दिया उनका जो भी था धरना प्रदर्शन, वो करके डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रहे थे, लाइव दिखा रहे थे कि कैसे हैक हो सकती है। देखो जितने जिस जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम हैं और उनमें जिनमें चिप लगती है उसको किसी को भी हैक किया जा सकता है।
पर चुनाव आयोग ये दावा कर रहे हैं कि ईवीएम को हैक कर ही नहीं सकते हैं, तो फिर ये लोग लाइव डेमो क्या करके दिखा रहे हैं?
देखो अगर, अगर देखो ये जनता है, ये वो, वो जनता को क्या है कि अगर किसी को एक आदमी को भी अगर शक है ना अपनी वोट का, तो उसको चुनाव आयोग की गारंटी है कि उसको फ्री और फेयर उसको दिखाए और उसके सामने दिखा दे, बता दे। और क्या एक बात बताओ, जब खर्चा उतना ही हो रहा है, सारा पैसा उतना ही लग रहा है, टाइम भी उतना ही लग रहा है, बीपी पैड के साथ में उस पैड में जो भी अपना वो निकलता है ना, पर्ची जो निकलती है, उस पर्ची को एक और बॉक्स में दोबारा से बराबर में ही रखवा लो, तो उसमें कोई खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा, कोई बात नहीं होगी। और देखो जानबूझ के शक के दायरे में आ रहा है electioncommission, क्योंकि वो उससे ज़्यादा, भाजपा से ज़्यादा वो क्यों बोल रहे हैं, जो रिटायर कमिश्नर हैं और वो बोल रहे हैं। पर रिटायर कमिश्नर को क्या मतलब है, तुम्हारे टाइम पे तो नहीं है ना, हो सकता है तब सही हो, अब खराब हुई हो। जब बीपी पैड आया है जब से उन्होंने काला शीशा लगा दिया, जब कि ट्रांसपेरेंट होना चाहिए था, और पहले ट्रांसपेरेंट ही दिखाया था, उसके बाद में काला वो लगा दिया उसको, शीशा। अगर काला शीशा लगाया तो वह पता ही नहीं चल पाता है। सात सेकंड के लिए वो आती है, उसको पता ही नहीं होता जो को वोट कास्ट कर रहा है, जो आदमी वोट डाल रहा है, जब उसको पता ही नहीं चल रहा है कि तेरी वोट कहाँ जा रही है, तो भैया ये चुनाव आयोग और सरकार की जिम्मेवारी है कि उसको दिखाए कि तेरा वोट सही जगह जा रहा है। ये शंका सुबह शक जो दूर करना है वो electioncommission को ही करना है, ये उनको भानु प्रताप जी को और उनको नहीं करना। उनने तो एक जनहित की बात उठाई है, ये सब के लिए ये लागू होता है।
आप वो हाँ।
उनको वो अपना कर रहे हैं, महमूद पारचा जी और वो जो कर रहे हैं भानु प्रताप जी, ये जगा रहे हैं देश को और ये जगना चाहिए देश को, क्योंकि उनको पता होना चाहिए कि उनकी वोट जो कास्ट हुई है वो किसके लिए गई है। और जब वोट का ही पता नहीं है तो कहाँ चली गई, तो बताओ ना, फिर इलेक्शन का क्या तुक रह गया फिर।
हम्म, वो कह रहे हैं उन्होंने नंबर जारी करा था, उसमें मिस कॉल्स तो आ रही हैं, लेकिन जमीनी स्तर पे लोग कहाँ हैं उनके साथ?
अरे पचानवे परसेंट आपको पता है कोई स्टेट ऐसा नहीं है जहां से लगातार मिस कॉल नहीं आ रही हो और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है, और लगातार वो तो जुड़ते जा रहे हैं, आंदोलन बड़ा होता जा रहा है।
हाँ।
ईवीएम का भी आंदोलन ना किसान आंदोलन ना बन जाए तो, और ईवीएम का जुड़ता जा रहा है। और उनका जो उन्होंने बनाई है ना अपनी संस्था जो बनाई है, इसके अगेंस्ट में जो बना रखा है, वो बहुत बढ़ते जा रहे हैं लोग। और पचानवे परसेंट लोग यही कह रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, ईवीएम हटना चाहिए। देखो अगर ईवीएम परमानेंट रहता है तो उससे एक शक तो देखो जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स की जितनी भी चीज़ है, तो कोई भी चीज़ हैक हो सकती है। आप गाड़ी है कितनी भी वो, इसमें कितने भी लॉक लगा लो, अगर इसका जो इसमें वो होता है ना मॉनिटरिंग जो करता है, अगर उसको चिप को लगा लेते हैं तो चिप अगर निकल गई तो उसको स्टार्ट करके ले जाओ, तो इसकी क्या सिक्योरिटी रह गई?
तो आप लोगों ने बहुत देर नहीं लगा दी कि लोकसभा चुनाव के तीन से चार महीने ही रह गए हैं अब।
रह गए तो और चुनाव तो एक महीने दो महीने बाद भी हो सकता है, अगर कोई दिक्कत आ रही है। उसमें दिक्कत क्या है भाई, एक बात बताओ, और दो महीने बाद हो जाएगा चुनाव, और कोई कोई चेंज कुछ नहीं करना है। जैसे वीवीपैट है उसमें पर्ची जो निकल रही है उसको अंदर मत डालो, उसमें उस पर्ची को निकालो और वहीं बक्सा रख दो, एक बक्से में डाल दो, और जब लास्ट में काउंटिंग हो, ईवीएम की काउंटिंग हो जाएगी। ईवीएम की काउंटिंग होने के बाद में आप किसी को शक लगता है या कम वोट मार्जिन से कोई जीत रहा है कैंडिडेट, तो वो अपना कंप्लेन करता है, तो उसके साथ में उसका बक्सा गिनवा दो, भाई सबका मत गिनो लेकिन उसका गिनवा दो, लेकिन वोट सबकी बराबर पड़नी चाहिए। और ये नहीं है कि दस परसेंट आप रेंडमली चेक कर लो, रेंडमली से क्या फायदा है यार, वो तो दस परसेंट जो तुम प्रोग्रामिंग दो, दोगे उसको आ, मशीन को, जो चिप को दोगे प्रोग्रामिंग, वो उसी प्रोग्रामिंग से करेगी।
तो आप लोग हाँ।
हो सकता है वो ग्यारह बजे के बाद बदले, हो सकता है वो तीन बजे के बाद बदले, हो सकता है वो रखी रखी बदले। आप बैटरी उसमें निन्यानवे परसेंट बैटरी फुल मिली है, अब देख रहे हो निन्यानवे परसेंट बैटरी अगर फुल है तो इसका मतलब क्या है, या तो ईवीएम बदली गई है या ईवीएम नहीं बदली गई। मान लो हम कह रहे हैं चलो बैटरी उसमें ज़्यादा थी, एक महीने तक बैटरी डाउन ही नहीं हुई, फिर उसको बैटरी को या तो अलग निकाल के रखो, कोई ऑप्शन बहुत हैं, सारे ऑप्शन हैं, लेकिन चुनाव आयोग को क्लियर करना इस जनता की नज़रों में कि तू फ्री और फेयर चुनाव करा रहा है।
तो आप लोग शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन आपको डिटेन कर लिया जा रहा है और फिर आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हम लाइव हैक करके दिखाएँगे, तो वो कैसे दिखाया जाएगा?
देखो तानाशाही है ये, और तानाशाही रवैया कब तक चलेगा? अब ये पब्लिक देख ले ना, जिस बात को कहते जा रहे हैं ना, जो किसानों ने कही, जो खिलाड़ियों ने कही, जो मजदूरों ने कही, सब वही बात तो एक ही बात तो बोले जा रहे हैं सब, और वही बात तानाशाही कर रहे हैं, तानाशाही कर रहे हैं, तो ये ये एक प्रूफ है, लाइव प्रूफ है कि देखो ये सामने नहीं दिखाने दे रहे।
हम्म।
भाई एक मिनट सुनो, जब सारी पार्टी विपक्ष की है और जितनी न्यूट्रल पार्टी हैं, जो विपक्ष से भी अलग हैं, कुछ न्यूट्रल पार्टी हैं, जब सभी ये कह रही हैं कि ईवीएम बंद हो जानी चाहिए, उसकी जगह पे बैलेट पेपर ला दो।
लेकिन विपक्ष खुल के विरोध करता हुआ नजर नहीं आ रहा है ना।
देखो विपक्ष अपनी तैयारी में लगा हुआ है, अब तैयारी में लग रहा है वो तो, और उसको पता है कि अगर आप इसी भी ईवीएम में अड़झा के रखेंगे मोदी जी तो ईवीएम का भी कोई पता नहीं है। चुनाव आयोग ना इतना प्रेशर में आ रहा है। देखो एक मिनट सुनो ना, शक क्यों होता है? शक ये होता है कि इसके बाद में रिटायर होने के बाद में यही चुनाव आयोग वाले ही एमपी बनते हैं और किसी न किसी संस्था के अध्यक्ष बन जाते हैं, किसी का किस, कुछ ना कुछ जाके ये गवर्नमेंट में ही शामिल होते हैं बाद में। देखा है तुमने पुराने जो चुनाव आयुक्त कई रिटायर होने के बाद में या तो सांसद बने हैं या किसी न किसी संस्था के या किसी भी वो बन जाते हैं किसी मंत्रालय में, तो डायरेक्टर वगैरह बना के भेज देते हैं।
हाँ।
तो शक इस वजह से और हो रहा है कि ये जो किया जा रहा है ये सही नहीं है देश के लिए और जनता के लिए भी सही नहीं है। जनता को जागना चाहिए, भानु प्रताप जी का और वो महमूद पारचा जी का साथ देना चाहिए।
जनता तो मोदी के साथ है ना, वो राम मंदिर बनवा रहे हैं और बाईस जनवरी को उसका उद्घाटन है, दिवाली मनाई जाएगी।
जित अरे मैडम, सदा कोई आदमी हिंदू नहीं रहेगा, कभी वो रोटी भी मांगेगा, कभी वो उसके लिए अपने बच्चों की एजुकेशन भी मांगेगा, कभी हॉस्पिटल भी मांगेगा, कभी उसको ये जो लग रहा है ना, हर वक्त हिंदू नहीं रह सकता, एक दिन रह सकता है, दो दिन रह सकता है, उसके बाद में से 24 घंटे के बाद में या 36 घंटे के बाद में भूख तो लगेगी, भूख लगने के बाद में हिंदू फिर क्या करेगा?
मंदिर के साथ साथ मस्जिद में भी दिए जलाए जाएँगे।
अब मंदिर से थोड़ी मिल जाएगा रोज रोज, एक दिन खाया आएगा, चलो खिचड़ी खिला देंगे एक दिन, उसके बाद में तो खुद ही कमाना खाना पड़ेगा उसे। कब तक हिंदू रहेगा बताओ ना, मंदिर कब तक दे सकता है? एक लिमिट है ना मंदिर और मस्जिद की। तो ये ये नहीं है, देखो गुरुद्वारा भी कुछ समय तक रख सकता है, उसके बाद में तो तुम्हें खुद ही करना पड़ेगा। और जब तुम सोर्स साधन संसाधन प्रसाधन सारे कोई बेके दे रहे हो, जब कुछ है ही नहीं।
मंदिर के साथ लोगों की आस्था जुड़ी हुई है सर, कुछ देगा नहीं उसमें आस्था जुड़ी हुई है लोगों की।
देखो आस्था को मैं मना नहीं कर रहा हूँ यार, सबके घर में मंदिर बने पड़े हैं, सबके कौन ऐसा घर है, मेरे को तो लगता नहीं हिंदू जितने भी हैं भारत में जिसके घर में मंदिर ना हो अपने घर में, और भगवान कण कण में होता है। ये नहीं है कि जाके वहाँ, अब ये तीन किलोमीटर दूर बना रहे हैं गुम्बद से, जो गुम्बद ढाई थी, जो उसको बाबरी मस्जिद कहते थे, उससे तो तीन किलोमीटर दूर है। जब तुम गर्भगृह में ही बनाना था, जब उसकी सत्तर साल पहले नेहरू जी ने जब उसकी वो करा दी, प्राण प्रतिष्ठा करवा के अब मूर्ति रखवा दी थी, अब उसकी दोबारा से करोगे?
बताओ ना। अब एक एक ही इसमें भैया हमारे देखो सनातन धर्म में एक बार ही किसी मूर्ति की वो कर सकते हो प्राण प्रतिष्ठा, और तीन तीन बार नहीं होती है। अब तुम ले जा रहे हो, अब उससे तीन किलोमीटर दूर बना रहे हो, एक्चुअल स्थान पे तो तुम हो ही नहीं। और लड़ाई किस बात की थी? लड़ाई तो उसी बात की थी, इसे तो कहीं भी, भी बना लेते। तो तुमने मस्जिद तोड़ी क्यों, वो गुम्बद क्यों तोड़ी, या राम मंदिर का जो जन्म स्थान था, तो उसको क्यों तोड़ दिया तुमने? तो भगवान जी को क्यों टेंट में रखा इतने दिन? देखो कोई चीज है, उंगली कितनी भी उठा लो, नहीं समझ रहे, कोई फेयर नहीं है। और जब तुम उसको जा रहे हो सुबह से शाम तक दारू पी रहे हो, फिर उसके बाद में मांस मच्छी खा रहे हो, तुम काय, काय के सनातनी रह गए भाई? अगर मुसलमान दारू पी रहा है और वो मस्जिद में जा रहा है, पांच टाइम की नमाज कर रहा है, तो वो काय का नमाजी है बताओ?
तो रात को दारू पी के सुबह नहा धो के चला जाएगा नमाज़ पढ़ने पूजा करने, इसमें कौन सी बड़ी बात है?
और यह, यह सनातनी बन रहा है और तुम पेट में उसके में मांस मच्छी घुसी हुई है, तो वो काय का सनातनी है? भाषण दे रहा है सबसे ज्यादा वो, तो उसका भाषण देने का फायदा क्या है बताओ?
नहा धो के पवित्र होकर जाएगा ना।
नहा धो के नहीं होता है ये मैडम, खून चेंज हो जाएगा, डीएनए चेंज हो जाएगा, आरएनए चेंज हो जाएगा, क्या चीज चेंज हो सकती है? मतलब नहाने के बाद में ऐसे तो कोई भी नहा लेगा भाई। एक बात बताओ ना, फिर तो मर्डर करके लोग भी नहा लेंगे, कह देंगे हम गंगा जी नहाया है, अब हमारा पाप उतर गया यार, अब हम गंगा जी में नहा लिए, अब मर्डर तो हो गया हमसे, लेकिन हम गंगा जी नहाया है, अब तो हमें माफ
वो मोदी जी खुद खुद कठिन उपवास कर रहे हैं।
आप ना सभी की भावना को ठेस पहुँचा रहे हो सर।
कर दो। हम किसी की भावना को ठेस नहीं पहुंचा रहे, हम खूब कह रहे हैं देखो कड़कड़ में राम है, हमारे घर में भी राम मंदिर है, सबके घरों में मंदिर है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो जानबूझ के ना हाइप कुछ भी कर लो, तुम मुद्दा कितना भी बड़ा बनाए चले जाओ, लेकिन लेकिन देखो एक मिनट सुनो, लेकिन उसका यूज कर रहे हो ना, जो धर्म का यूज मिक्स कर रहे हो ना राजनीति में, ये बहुत गलत है। और राजनीति अगर ऐसे ही चलती रही ना धर्म के हिसाब से, अब जहां जाना होगा चले ही जाएंगे ना।
आप पे केस कर दिया जाएगा सर, जेल में पहुँचा दिया जाएगा इस बात को लेकर।
मोदी जी को जो करना है वो तो करेंगे ही, वो रुकते ही नहीं है। आईडी ईडी सीडी सब तो लगा लेते हैं, वो जो लगाना लगा लो, अपना जाना है तो जाएंगे ही।
विपक्ष कुछ करती नहीं है, हाथ पे हाथ रख के बैठी रहती है, सत्ता पक्ष को कुछ करने नहीं देगी, उसके विरोध पे उठते रहते हैं लोग और आवाज उठाते रहते हैं।
नहीं दिक्कत देखो एक मिनट सुनो ना, हम कोई विपक्ष, विपक्ष वाले तो देखो एक मिनट सुनो, उन्हें अपनी मर्जी जो करना है वो अपनी मर्जी से कर रहे हैं। वो चले भी गए वहाँ मंदिर भी नहा, वहाँ भी नहा के आ गए, सरयू में स्नान भी करके आए हैं परसों, लेकिन उनका जो फंडा है वो विपक्ष वाले जाने, हमें विपक्ष से कोई मतलब नहीं। जिन जितना उनकी चेतना है, जितना उनका माइंड का जो सोचना है, वो उसी हिसाब से करता है।
पर विपक्ष ने तो मना कर दिया है ना जाने से कि हम ये जो हम वो स्वीकार नहीं करते हैं निमंत्रण।
देखो विपक्ष, विपक्ष की अपनी जान है। हम, मैं तो एक आम आदमी की तरह, मैं तो किसान का बालक हूँ और किसान यूनियन से जुड़ा हुआ हूँ, मैं तो अपनी जो भावना है मेरी, मैंने उसके हिसाब से बता रहा हूँ। विपक्ष में मेरे को कोई राहुल जी या कोई और कांग्रेसी या एनसीपी वाला या कोई वाला या फारूक अब्दुल्ला कोई टिकट तो दे नहीं रहे, या मैं उसकी चुनाव लड़ रहा हूँ तो वो तो वो जाने, वो क्यों नहीं जा रहे, वो अपनी बाद में जाएंगे। कोई कह रहा है मैं बाद में जाऊंगा, कोई कह रहा है इनकम्प्लीट है। अभी देखो गुम्बद उसका पूरा बना नहीं है, जब तक गुम्बद पूरा मंदिर का बनेगा नहीं, अभी एक मंजिल कंप्लीट हो रही है नीचे वाली, सेकंड मंजिल और थर्ड मंजिल बची हुई है। अब जब प्राण प्रतिष्ठा तुमने उस मूर्ति में डाल दी, हालांकि वो एक तो पहले वाली पहली सत्तर साल पहले डल गई, वो दोबारा जो डाल रहे वो गलत है। दूसरी बात, चलो नई तुम ला रहे हो, फिर तुम और डाल रहे हो उसमें, तो फिर उसको गुम्बद के ऊपर जो राजमिस्त्री या जो भी मैकेनिकल काम होगा या जो भी इलेक्ट्रॉनिक का काम होगा, वो उसके ऊपर ही तो चढ़ के करेगा। भाई उसके ऊपर चढ़ के करेगा, जब उसके पैर उसके सर पे रहेंगे भगवान जी के पे, तो भगवान जी के सर पे पैर रहेंगे तो आप एक बात बताओ तो फिर ये कहाँ का तुक है?
आप क्या चाहते हैं वोटिंग 2024 में बैलेट से हो या ईवीएम से?
भाई हम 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 चाहते, देखो अगर ईवीएम तुम जोड़ रहे हो तो उसमें पर्ची निकलनी चाहिए और पर्ची अलग काउंट होनी चाहिए, समझ रहे? सारी पर्ची हंड्रेड परसेंट, दस परसेंट नहीं, रेंडमली नहीं, हंड्रेड परसेंट। एक तो ये चाहते हैं, नहीं तो अगर तुम नहीं कर सकते उस चीज को तो बैलेट पेपर ला दो, सीधा ही सीधा बैलेट पेपर से डालो।
तो बैलेट पेपर में धांधली नहीं हो सकती है क्या?
बैलेट पेपर में देखो अब अब इतना हमारा जो खुफिया तंत्र है या हमारा जो फोर्सेज है ना, अब इतने कैपेबल हैं, पहले नहीं थे। अब तो वो को, ना कोई लूट होगी ना कुछ होगा। लूटने को तो, तो ईवीएम को नहीं लूट सकते क्या? अब पीछे लूट ही नहीं है, खूब तोड़ी है, ईवीएम भी तोड़ी है। एक दो जगह कहीं पर्टिकुलर एक दो जगह हो गया हो तो हो सकता है, अगर फोर्स कम रही हो या किसी ने जानबूझ के करा दिया हो तो ऐसा कुछ नहीं है। एक दो जगह, इतना बड़ा देश है ये, एक दो जगह अगर हो जाता है तो रीचुनाव हो जाता है, रीचुनाव का अगले दिन री इलेक्शन हो जाएगा, ती, तीसरे दिन ही हो जाता है वो। ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है। देखो बहाना कुछ भी ले लो कि टाइम ज़्यादा लगता है, ये लगता है, अरे टाइम ज़्यादा लगता है, सैलरी तो तुम साल से साल तक की देते हो ना गवर्नमेंट एम्प्लॉय को, तो वो और दो घंटे काउंटिंग कर लेगा, चार घंटे कर लेगा, चार दिन कर देगा। जब तुम चुनाव को ही तीन तीन महीने में करवा रहे हो, अब आप देख लेना फरवरी मार्च से शुरू हो जाएगा, मार्च के फर्स्ट वीक से, और जाके मई में ख़त्म होगा, ढाई महीने में होगा। और ढाई महीने में और पच्चीस, ढाई दिन और लगा लो, ढाई दिन और बढ़ जाएगा काउंटिंग में, बस और ज़्यादा तक ज़्यादा क्या होगा बताओ बैलेट पेपर की में। अब बहाने लगाने को देखो, भाजपा के अलावा भाजपा ही खिलाफत कर रही है और इसके अलावा कोई भी खिलाफत कर नहीं रहा है। तो जब क्यों शक में आ रही है भाजपा, इस वजह से शक में आ रही है कि तू भाई तुम क्यों खिलाफत कर रहे हो इसका चुनाव आयोग के साथ में क्यों?
सत्ता पक्ष काम अच्छे कर रही है इसलिए विपक्ष चिल्ला रही है फिजूल का बदनाम कर रही है।
हाँ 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 अच्छा काम कर रही है वो, देश गिरवी धर दिया, 205 लाख करोड़ देश में कर्जा आ गया, उसको कौन उतारेगा? आपके बच्चों के खाल उतार के भी ले लेंगे ये ये लाला हैं गुजराती, समझ रहे हो? ये जो चाय को भी में अगर मक्खी डल जाती है तो उसको भी चूस लेते हैं, चाय को भी चूस चूस के फेंकते हैं मक्खी को भी। तो ये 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 तुम जो काम हो रहा है ना, ये ये जो भी जितना भी कर्जा आ रहा है, आज डेढ़ लाख हर उस पर अभी बच्चा पैदा भी नहीं हो रहा, जो न्यू बॉर्न बेबी है उस पर भी डेढ़ लाख रुपए का कर्जा है कि तो अगर दूध भी मांग रहा है वो उसकी निप्पल पे भी जीएसटी है, दूध भी मांग रहा है दूध पे भी जीएसटी है, अगर कुत्ता भी रोटी खा रहा है किसान का या जानवर खा रहा है किसान का दूध देने वाला, वो भी जीएसटी पेड़ खाना खा रहा है।
आरोप लगते हैं।
आप बताओ ना इन्होंने छोड़ा क्या है? रात में अगर किसान सो भी रहा है, मजदूर सो रहा है, उसका पंखा चल रहा है तो पंखा पे भी जीएसटी है, ये सोते सोते भी जीएसटी दे रहा है। अब बताओ ना, वो बहुत सारे इतने सारे देश हैं उनमें तो जीएसटी और ये तो टैक्स तो छोड़ ही दो, सब्सिडी देते हैं और रिबेट देते हैं, सारा काम होता है। यहाँ तो और उल्टा सो भी रहा है तब भी उस पर टैक्स दे रहा है बेचारा सोते हुए, पानी पे भी दे रहा है, दूध पे भी दे रहा है, सो रहा है पंखे में बिजली यूज़ कर रहा है उसमें भी दे रहा है, ट्रांसपोर्ट में कहीं जा रहा है डीजल पे भी दे रहा है, वैट दे रहा है, जीएसटी दे रहा है। ये कहाँ तक टैक्स में ही मर जाएगी जनता? इससे तो अंग्रेज़ भी बढ़िया थे, वो तो केवल सत्ताईस लेते थे, ये तो सड़सठ ले रहे हैं।
आखिरी आखिरी सवाल, जिन राज्यों में CONGRESS जीतती है वहाँ ईवीएम पे सवाल क्यों नहीं उठाती?
वहाँ भी हटा दो ना, जहाँ CONGRESS जीत रही है यार, कौन कह रहा है उसको करवा रहे हैं को, तो हटा दो, सबको हटा दो, जहाँ जीत रही है कौन कह रहा है। देखो एक मिनट सुनो, जब आपको एक बात बताओ, जब पूरा ही कवर कर लोगे तो फिर तो सबको ही शक हो जाएगा। एक दो तो उसका मुंह काला करने को तो एक दो तो जिताना ही है CONGRESS को, वो जिता दिया वहां ले जाके, क्या नाम है तुम्हारा तेलंगाना, समझ रहे हो? ऐसा नहीं है भैया, जहां करना है उन्हें, जो बड़े चुनाव होते हैं ना उनमें वो करते हैं। अगर ये चुनाव मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान बीजेपी हार जाती ना, MODI जी सौ सीट नहीं पा रहे थे लोकसभा की, पता है देश में तो हवा निकल जाती, क्योंकि राज्यों में सरकार ही नहीं बचती, जहां है गठबंधन वाले बचते बस।
आप कितने मिलेंगे? जीतने के बाद कितने मिलेंगे अब?
अब जीतने के बाद में तो देखो उन्हें तीनों राज्य ले लिए, अब उसके बाद में एक चुनाव हुआ है, मंत्री उन्होंने बनाया, दस दिन के बाद में राजस्थान में वो हरा दिया, बताओ ना, ये रिजल्ट भी आ गया। देखो जो चीज़ है ना, आप फ्री और फेयर अगर दिखाना चाहते हो, देश को अगर तरक्की पर ले जाना चाहते हो, तो ये इनको विदा करना पड़ेगा MODI जी को हर हाल में।
तो आपने इनकी बात सुनी, कह रहे हैं कि अगर फ्री और फेयर चाहते हो तो MODI जी को विदा करना ही पड़ेगा, और जब तक ईवीएम रहेगा और जब तक ईवीएम रहेगा तब तक MODI जी की सरकार ही रहेगी, क्योंकि ईवीएम को हैक कर लेते हैं ये लोग। क्योंकि supremecourt के वकील खुद उतरकर सड़कों पे बोल रहे हैं कि evm hack हो सकता है, चाहे चुनाव आयोग कितना भी बोल रहा है, दावे वादे कर रहे हैं कि evm hack नहीं हो सकता, पर ईवीएम में धांधली हो सकती है। तो बैलेट पेपर से सबका ही मानना है, जनता का भी यही मानना है कि बैलेट पेपर से चुनाव करके देख तो लीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। बाकी आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।